वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मीन राशि में बुध, शुक्र और सूर्य तीन प्रमुख ग्रहों की युति बनी हुई है। ज्योतिष में ग्रहों की युति वह विशेष योग का बहुत ज्यादा महत्व बताया जाता है। आपको बता दें कि बुध नौ अप्रैल को मीन राशि में प्रवेश कर गए थे, जहां पर पहले से ही धन और सुख के दाता ग्रह शुक्र और ग्रहों के राजा सूर्यदेव विराजमान हैं। इस तरह से मीन राशि में तीन प्रमुख ग्रहों की युति बनने से त्रिग्रही योग बना हुआ है। आपको बता दें कि करीब पचास वर्षों बाद मीन राशि में इन तीन ग्रहों का सहयोग बना है। ऐसे में इसका प्रभाव सभी राशि के जातकों पर जरूर पड़ेगा, लेकिन कुछ राशियों के लिए यह योग बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाला है। आइए जानते हैं वो भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं। मिथुन राशि, आपकी राशि में यह त्रिग्रही योग आपके कर्म भाव में बन रहा है। ऐसे में आपको कारोबार और नौकरी में अच्छा लाभ होने की संभावना है। आपके लिए अच्छे दिन की शुरुआत हो सकती है। अचानक से धन लाभ के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। जो लोग नौकरी पेशा वाले हैं उन्हें अच्छे अवसर की प्राप्ति हो सकती है। आप आर्थिक रूप से पहले से ज्यादा मजबूत हो जाएंगे। भाग्य का अच्छा आपको साथ मिलने वाला है और आपके सभी काम पूरे होंगे। अब बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए मीन राशि में त्रिग्रही योग लाभदायक साबित होगा। यह त्रिग्रही योग आपकी राशि के धन और वाणी के स्थान पर बन रहा है। ऐसे में आपको अपने करियर और कारोबार के हर एक क्षेत्र में सफलता मिलेगी। जो लोग पिछले कई महीनों से नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी ये तलाश पूरी होगी और आपको जल्द से जल्द नौकरी मिलने की भी संभावना है। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि देखने को मिलेगी। प्रभावशाली लोगों से मेल मिलाप बढ़ेगा। आपका आत्मविश्वास बढ़ता रहेगा। व्यापार करने वाले जातकों को अच्छा मुनाफा हासिल होगा। अब बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि के जातकों के लिए शुक्र, सूर्य और बुध की युति उनके ही लग्न भाव में बनने जा रही है। ऐसे में यह त्रिग्रही योग इस राशि के जातकों के लिए अनुकूल साबित होगा। नौकरी पेशा वाले जातकों को नौकरी के कई अच्छे अवसर मिलने वाले हैं और धन के अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। अतिरिक्त आय के स्रोत बढ़ेंगे। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।